Books is something जो कि हमें लाइफ में बहुत सारी चीज़ें सिखाती हैं। एक इंसान जो कि साठ साल तक जी रखा है, सत्तर साल तक जी रखा है, वो पर्सन अपने पूरे जीवनी के बारे में, पूरे लाइफ की लर्निंग के बारे में उस किताब में लिखता है और वो सारी लर्निंग आपके हाथ में जाती है और उस उस इंसान की पूरी ज़िंदगी का एक्सपीरियंस आप उस किताब को पढ़ के पर सीख सकते हो। कितना इंटरेस्टिंग नहीं है ये। सो अगर उसी चीज़ के बारे में आज हम बात करने वाले इस वीडियो में एंड जो वीडियो हमारा टाइटल है how to read book like a CEO मैं आपको पाँच स्टेप शेयर करने वाला हूँ one by one by one जिसको इंप्लीमेंट करके आप किसी भी किताब को सही तरीके से रीड कर सकते हो प्लस उसको इंप्लीमेंट भी कर सकते हो। क्योंकि आपने मे भी अभी तक अपनी जर्नी में पाँच से दस किताबें पढ़ रखी होंगी बट आपको याद भी नहीं होगा कि उनमें से क्या कोई आपने कोई चीज़ इंप्लीमेंट भी किया था फिर नहीं कर रखा था। अभी कुछ दिन पहले ही मैं सारे कमेंट्स चेक कर रहा था and I got this comment की सेड प्लीज़ इस पर आप वीडियो बनाइए कि कैसे किताब को सही से रीड करें प्लस में उसको कैसे इंप्लीमेंट करें, क्योंकि किताब रीड करके भूल जाना ये हमारी बचपन से आदत है okay so step number one here इसकी अगर आप कोई भी किताब रीड कर रहे हो तो so you should know about the author कहने का सिंपल मतलब यहाँ पर ये है कि जो ऑथर उस किताब की, आपको करना क्या है वहाँ पे, आपको जाना है यूट्यूब पे, आपको कोई उनकी पॉडकास्ट कोई उनका टेड कोई बेसिकली उनकी स्पीच क्योंकि अगर आप किसी किताब को स्टार्ट कर रहे हो, चाहिए सी बात है उस किताब को पढ़ने में कम से कम आपको पंद्रह, बीस, तीस दिन लगने वाले हैं तो वो तीस दिन आप देने वाले हो, आप तीस से चालीस, साठ घंटे प्रॉपर आप देने वाले हो, ठीक है? तो उससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जो ऑथर है, उसका जो कॉन्वर्सेशन बेसिकली वो कैसा है, वो क्या बोलता है, उसके आइडियाज़ कैसे उसके थॉट्स कैसे हैं, ठीक है? और अगर आपको उस पर्सन की बात को सुन के काफ़ी अच्छा लगता है, आपको मजा आता है, आपको वो इंटेलेक्चुअलिज्म वाला फील आता है, आपको लगता है कि यार ये बंदा जब पॉडकास्ट में, जब बेसिकली कॉन्वर्सेशन में इतना कुछ वैल्यू दे रहा है, तो उसकी किताब में बहुत सारी चीजें होंगी। तो स्टेप नंबर टू इसकी रीड द कंटेंट पेज. अगर बेसिकली आप कोई भी किताब स्टार्ट कर रहे हो, ठीक है, तो जो उसका प्रॉपर यहाँ पे हमारा कंटेंट पेज होता है, आपको प्रॉपर उसको रीड करना चाहिए कि सेक्शन वन में क्या है, सेक्शन टू में क्या है, सेक्शन थ्री में क्या है, ठीक है। और आपको एक हाईलाइटर का प्रॉपर यूज करना है और आपको देखना है कि अभी आप इस किताब से सबसे ज्यादा चीजों के बारे में क्या सीखना चाहते हो, ठीक है। और जो आपको लग रहा है कि ये इंपॉर्टेंट लेसन है, उनको प्रॉपर आप ग्रीन से हाईलाइट कर दो कि इनको तो मुझे पढ़ना ही पढ़ना है। और अगर आपको ऐसा फील होता है कि यार कुछ लेसन ऐसे हैं जो कि मेरे मतलब के बिल्कुल भी नहीं है, तो आप उन पर रेड साइन मार दो बेसिकली, और आपको वो किताब रीड करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। और even guys you know what की जितने बहुत सारे शार्प माइंड है इस ऑनलाइन वर्ल्ड के अंदर, लाइक नवल रविकांत ऐसा बेसिकली बोलते हैं बात की, मैंने आज तक किसी किताब को प्रॉपर खत्म नहीं किया। तो इट इज नॉट इंपॉर्टेंट कि किसी किताब को अगर आप स्टार्ट कर रहे हो तो उसे प्रॉपर खत्म भी करना है। तो आपको जो वहां से नगेट्स लेने हैं, आपको जो बेसिकली वहां से वैल्यू लेनी है, आपने ले लिया, दैट्स इट. नाउ अब हम बात करने वाले हैं हमारे स्टेप नंबर थ्री के बारे में। यहाँ पर कैसे है कि which is you need to use marker. अगर आप कभी भी कोई किताब को रीड कर रहे हो, किसी भी चीज को अगर आपको हाईलाइट करना है, आपको प्रॉपर यूज करना है मार्कर को। और गाइस अगर कोई आपको इंपॉर्टेंट लर्निंग मिलती है किताब से, ठीक है, तो आपको किताब के एकदम एंड पार्ट में जाके, ठीक है, आपको किताब के एकदम एंड पार्ट पर जाके यहाँ पे, ठीक है, आपको नंबर लिखना है। सपोज करो कि मैंने एक किताब में रीड करना स्टार्ट किया मैंने, ठीक है, अब इस किताब के अंदर में हुआ क्या कि मुझे 17 पेज पे बहुत ही प्यारा वैल्यू मिला, ठीक है, और मैंने वहां पे क्या किया कि पेज पे आया, लिखा मैंने page number 17, page number 28, page number 35, page number 67, ठीक है। तो यहाँ पर क्या कि अगर कभी भी मैं इस दूसरी इस किताब को दोबारा से रीड करने का ट्राई करूंगा तो वहां पर क्या होगा कि मैं पूरी किताब को दोबारा रीड करूंगा, मैं जाऊंगा पीछे, मैं जाऊंगा कि इंपॉर्टेंट पेजेस कौन कौन से थे, मैं जाऊंगा उन पेजेस को प्रॉपर रीड करना चालू कर दूंगा। दैट्स तो ये आपके रिवीजन में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाला है। और जैसे बात है, एक बार अगर आप पूरी किताब रीड करते हो तो आपको उसका रिवीजन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कैसे का कब करोगे रिवीजन ये आपका मेथड बहुत ज़्यादा काम करने वाला है कि आप एकदम किताब के पीछे लिख दो, ये पेज नंबर ये पेज नंबर ये पेज नंबर उसके बाद जाके उस किताब को आप दोबारा से प्रॉपर रीड कर सकते हो ताकि आपको वो अच्छी तरीके से प्रॉपर रिवाइज हो जाए, ठीक है? नाउ गाइस सो गाइस यहाँ पर हमारा आता है step number four you know what कि मेरे पास एक टेक्स्ट आया था Instagram पे और वो पर्सन मुझे ये बोल रहा था कि सर मैं बहुत सारी किताब रीड तो करता हूँ बट मैं भूल जाता हूँ कि मैंने उसमें पढ़ा क्या था, मैंने उससे सीखा क्या था। तो आपके लिए जो गाइस यहाँ बेस्ट हैक है which is की स्टेप नंबर फोर विच इज़ की you need to create notes you need to write notes कहने का मतलब यहाँ पर है कि अगर आप पे कोई बुक रीड कर रहे हो तो साथ में कॉपी और पेन को लेके भी बैठो और उस किताब का नाम वहाँ पे लिख दो प्रॉपरली और जो आपको वहाँ से अच्छी लर्निंग्स मिल रही हैं, आप वहाँ से उठाओ और प्रॉपर उसको प्रॉपर लिखना चालू कर दो one by one by one it doesn't matter कि वो फाइव पेजेस का है सिक्स पेजेस का है, आप अपने अंडरस्टैंडिंग अकॉर्डिंग उसको अपने उस पेज पे लिखो, ठीक है? You might be thinking sir मैं तो एक किताब को रीड कर रहा हूँ, एक किताब को रीड करने के बाद मैं तो दूसरी किताब बना दूँगा, मैं कम से कम सौ पेजेस लिख दूँगा। नहीं, आपको लगता है, आपको वो पॉइंटर लिखना है जो कि आपको लगता है कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे लिए, जिसको मुझे दोबारा से गो थ्रू करना पड़ेगा। तो इवन you already know कि अगर आप एक चीज़ रीड कर रहे हो प्लस में एक चीज़ को रीड करके आप उसको लिख भी रहे हो सेकंड वाला पार्ट आपके लिए बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है और वो आपको बहुत टाइम के लिए भी माइंड में रहता है, ठीक है? तो सिर्फ़ रीड करना और रीड करके लिखना भी ये काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्टिव है compare to the first one so this is something which you need to understand and यहाँ पर आप ये बोल सकते हो कि सर ये तो पूरी हमारी एक न्यू पूरी ई बुक टाइप में बन जाएगी। इंपॉर्टेंट इट्स इंपॉर्टेंट राइट ठीक है? तो बाय द नेक्स्ट टाइम अगर कभी भी आपको वो किताब को रीड करना है तो आपको किताब को छोड़ के वो जो आपके नोट्स हैं, आप उनको प्रॉपर गो थ्रू कर सकते हो and you will get completely awesome value और आपका प्रॉपर वहाँ पे रिवीजन भी हो जाएगा। So this final step which is the implementation step right इसकी ये रिसेंटली भी मैंने करना स्टार्ट किया है। अभी राइट नाउ मैंने पिछले एक किताब से अभी राइट नाउ मैं ये किताब रीड कर रहा हूँ which is by the name is dot com secret okay तो इस किताब के अंदर बहुत सारी चीज़ें जो कि मुझे इंप्लीमेंट करनी है अपने बिज़नेस के अंदर में। तो मैंने एक ब्लू डायरी प्रॉपर बना रखी है। Let me just show you right now ठीक है? ये डायरी मेरी यहीं पर है। here you go ये मेरी डायरी है प्रॉपर यहाँ पे। ये मेरी है इंप्लीमेंटेशन डायरी तो अगर मैं किताब को रीड करता हूँ तो बेसिकली मैं उसमें हाईलाइट भी करता रहता हूँ हमारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को। प्लस में अगर मुझे कुछ इंप्लीमेंट करना होता है अपने बिज़नेस में, अगर मुझे कुछ ऐसा आइडिया आता है, कुछ ऐसा हुक आता है कि अरे यार this is something I learn from this book और इसको मुझे इंप्लीमेंट करना चाहिए बिज़नेस के अंदर में तो मैं करता क्या हूँ कि मैं इस कॉपी को खोलता हूँ, मैं यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट जगह पे मैं इसको प्रॉपर लिखना चालू कर देता हूँ कि ये चीज़ मुझे इंप्लीमेंट करना है अपने बिज़नेस के अंदर में। प्लस में you can also do one thing which is कि आप अपना सेल्फ व्हाट्सएप ग्रुप बना लो और वहाँ पे आप लिख दो इंप्लीमेंटेशन पार्ट ठीक है? तो वहाँ पे आप सेंड सकते हो बट अगेन सेल्फ ग्रुप तो कहीं आपका चला जाएगा बाद में व्हाट्सएप ब्लॉक हो जाएगा बट ये सारे नोट्स आपके पास रहने वाले हैं लाइफ टाइम के लिए, ठीक है? चलो ये आपका पांचवा पॉइंटर था जिसके थ्रू आप चीज़ों को प्रॉपर इंप्लीमेंट कर पाओगे। तो अगर आपने चैप्टर पढ़ा मे बी उस चैप्टर में से आपको दो पॉइंटर मिल गए जो कि आपको इंप्लीमेंट करना है आपके डेली लाइफ में, आपके बिज़नेस के अंदर में। तो वो पॉइंटर आपको उस नोटबुक में डिफरेंट नोटबुक में लिखना है, जिसका आपका नाम होगा इंप्लीमेंटेशन नोटबुक और ये आपको हेल्प करने वाला है to कंठस्थ ऑल द नॉलेज ठीक है? और आप उस चीज़ों को प्रॉपर सही तरीके से इंप्लीमेंट भी कर पाओगे। I hope guys you enjoy this video and just let me know in the comment box कि आपको बेसिकली वीडियो कैसे लगी। Now I want a favour from your side right which is की आपको एक काम करना है विच इज़ की कमेंट करो सब्सक्राइब करो एंड अपने एक दोस्त के साथ और एक व्हाट्सएप ग्रुप में इस वीडियो को शेयर करो ताकि वो लोग भी सही तरीके से किताब को पढ़ के और अपने लाइफ में अच्छे से ग्रो कर पाए। I will see you in next video and मुझे बताओ कमेंट बॉक्स में आपको नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। I will see you in next video तब तक के लिए have a great day and cheers.
Fearless.